पंखों से कुछ नहीं होता, होसलों से उड़ान होती है दोस्तों यू तो आपने यह कावत कई हो बार सुना होगा लेकिन आज मैं जिस सक्स के बारे में बात करने जा रहा हूँ या उन पर बिल्कुल ही सठीक बैठती है जी हाँ दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ दुनिया की जानी मानी लगजरी सूपरकार कमपनी लेंबरगिनी की जिसका निर्माड फारोशी और लेंबरगिनी ने साल 1963 में की थी लेकिन दोस्तों कहानी का सबसे मोटिवेशनल और इंट्रेस्टिंग पार्ट यह है कि इस कमपनी का निर्माड ही लेंबरगिनी के मालिक ने फेरारी कमपनी के मालिक से बदला लेने के लिए किया था अब आप सोच रहा होंगे कि वो कैसे तो चलिए हम पूरी स्टोरी जानते हैं दोस्तों कहानी के शुडवात होती है साल 1916 से जब इटली के एक छोटे से शहर में फौरुश्रीयो लेंबरगिनी का जन्म हुआ उनके पिता का नाम एंटोनियो लेंबरगिनी था जो खेतों में काम करके अपना और अपने परिवार की देखभाल करते थे लेंबरगिनी का शुरू से ही इंजन्स या फिर कह लिजे के मेकानिकल पार्ट्स में काफी दिल्चस्पी थी इसके अलावा उन्हें कार कावी खूब सौक था और अपने रुची को एक नई राहा देने के लिए आगे चलकर लेंबरगिनी ने इसी शेत्र में अपनी पढ़ाई की और फिर पढ़ाई पूरी हो जाने के बाद उन्होंने इटैलियन रॉयल एर फोर्स में कदम रखा जहां उन्होंने दूसरे वर्ल्ड वार में एक मेकैनिक के तोर पर काम किया और फिर वर्ल्ड वार खत्म हो जाने के बाद उन्होंने पीवड़े सेंटो नाम की जगव पर एक छोटा सा गैराज खोला और गाडियों के इंजन्स की रिपेरिंग करने लगे तब तक उन्होंने अपने फियेट टॉप लिनो नाम की एक गाड़ी भी ले ली थी जिसे वे खाली समय में मोडिफाई करते रहते थे और उसी गाड़ी को मोडिफाई करते हुए उनके दिमाग में एक जबर्जस्त आइडिया आया और फिर उन्होंने सेना के इंजन्स को खरीद कर उनसे ट्रैक्टर बनाना शुरू कर दिया लेंबॉर्गिनी का यह आइडिया बहुत ही जल्द काम कर गया क्योंकि वर्ल्ड वार खत्म होने के बाद अपने देश की अर्थव्योस्ता को सुधारने के लिए वहां के लोगों ने क्रिशे पर ध्यान के इंद्रित करना शुरू कर दिया था और फिर ट्रैक्टर्स के हाई डिमांड के चलते 1948 में उनके द्वारा खोली गई कमपनी Lamborghini Trattory कुछी समय में इटली की सबसे बड़ी ट्रैक्टर कमपनियों में से एक बन गई दोस्तो अब तक आप सोच रहे होंगे कि Lamborghini तो लगजरी सूपर कार और स्पोर्स कार बनाने वाली कमपनी है लेकिन स्वापनी ने तो अभी तक इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया तो चलिए दोस्तो अब जानते हैं कि आखिरकार Lamborghini एक कार निर्माता कमपनी कैसे बना दोस्तो अब चुकी फारुशियों Lamborghini की कमपनी एक सफल ट्रैक्टर कमपनियों में से एक थी और अब उनके पास पैसो के भी कोई कमी नहीं थी इसलिए उन्होंने अपने सौक को पूरा करने के लिए उस जमाने की मसूर स्पोर्ट्स कार फेरारी 250 खरी थी लेकिन कुछ समय तक उस कार को यूज करने के बाद Lamborghini को उसके क्लच में थोड़ी प्रॉब्लम लगी और फिर उन्होंने कहा कि तुम सिर्फ ट्रैक्टर चला सकते हो फेरारी हेंडल करना तुम्हारे बस की बात नहीं है इस बेश्ती ने Lamborghini को अंदर तक हिला दिया अरे भाई बचपन से ही कार के दिवाने किसी भी सक्स को अगर यह बात बोल दी जाए तो बुरा लगना तो लाजमी है लेकिन दोस्तों Lamborghini को इतना ज़्यादा बुरा लग गया कि उन्होंने अपनी खुद की कार कंपनी खोलने का फैसला किया इस जिद में कि वे फिरारी को तो पीछे छोड़ करी रहेंगे Lamborghini ने एक छोटे से शहर सेंट अगाटा में एक आटो फैक्टरी खोली और उसमें उन्होंने फिरारी के तीन पुराने एंप्लोईस को हायर किया जिसके बाद 1963 में उन्होंने इस कंपनी के Lamborghini Automobile के नाम से रेजिटर कराई और फिर Lamborghini का पहला कार Lamborghini 350 GT 1964 में लांच किया गया लेकिन Lamborghini की कार दुनिया की नेजरों में तब आई जब 1966 में Lamborghini Murai Sports कार लांच की गई जिसे उसकी हाई परफॉर्मेस और अलग टेक्नलोजी की वज़ह से काफी पसंद किया गया बस फिर क्या था यहां से Lamborghini और उनकी कंपनी ने कभी भी पीछे मुर कर नहीं देखा और आज के समय में Lamborghini की गारी खरीदना हर कार प्रेमी का सपना होता है और Lamborghini की sports car आज पूरी दुनिया में अपनी तेज रप्तार और brand नेम के लिए मशूर है दोस्तों फोरेश्री और Lamborghini का जन एक बेहदी साधरान से परिवार में हुआ लेकिन सच्ची लगन और मेहनत के दम पर उन्होंने एक world class company बना डाली और दिखा दिया कि अगर आप में जजबा है तो इस दुनिया में असंभव कुछ भी नहीं आपका वहमोली समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को लाइक करके आप हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं दुस्तों अगर आप हमारी वीडियो को मिस नहीं करना चाहते तो क्रिपया चैनल को सस्क्राइब कर ले आपको यह कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं धन्यवाद